भूलकर भी रात के समय नहीं करें ये ग्यारह काम। पहला, रात के समय कंघी नहीं करनी चाहिए। दूसरा, रात के समय टूटे बालों को नहीं फेंकना चाहिए, क्योंकि इन बालों को उठाकर कोई भी आप पर जादू टोना कर सकता है। इससे आपका परिवार संकट में फंस सकता है। तीसरा, रात के समय चौराहे पर नहीं जाना चाहिए, वरना परेशानियां आएंगी। चौथा, रात के समय शमशान घाट के पास बिल्कुल ना जाएं। पांचवा, vastu shastra के अनुसार रात में कपड़े नहीं धोने चाहिए और ना ही इसे सुखाना चाहिए। छठा, रात के समय बुरे चरित्र वाले लोगों से दूर रहें, क्योंकि इससे आपके मान सम्मान को हानि पहुंच सकती है और आप उनके कारण मुसीबत में फंस सकते हैं। सातवां, रात को दूध का दान न करें। दूध का संबंध भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी से होता है। ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक शाम के समय यानी सूर्यास्त के बाद गलती से भी किसी को दूध दान नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी की नाराजगी का सामना करना पड़ सकता है। आठवां, सूरज ढलने के बाद बाल नाखून ना काटें। ऐसा करने से घर में नकारात्मकता आती है और आपको मुसीबतों का सामना करना पड़ता है। नौवां, सूर्य अस्त के बाद भूलकर भी तुलसी के पौधे को ना छुएं, इससे माँ लक्ष्मी नाराज हो जाती हैं। दसवां, रात के समय किसी को भी पैसा उधार नहीं देना चाहिए, क्योंकि माना जाता है कि शाम में उधार दिए गए पैसे के वापस आने की संभावना बहुत कम होती है, उम्मीद बहुत कम होती है। ग्यारहवां, रात के समय घर में झाड़ू ना लगाएं, क्योंकि इससे घर में माँ लक्ष्मी नहीं रुकती, जिसके कारण घर में रहने वाले लोगों को आर्थिक समस्याओं का सामना करना पड़ता है। तो आप इन ग्यारह बातों का ध्यान रखें। दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप इस वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें। दोस्तों, आपको ये टिप्स कैसे लगे और कौन सा टिप्स सबसे अच्छा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। यदि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। हमारे चैनल को भी SUBSCRIBE करें। यदि आप हमें Facebook पर देख रहे हैं तो आप हमारे Facebook पेज को भी लाइक और फॉलो ज़रूर करें। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं ऐसे ही ज़बरदस्त टिप्स के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। आप सभी अपना ख्याल रखना, ध्यान रखना। आपका दिन शुभ हो, आपका दिन मंगलमय हो।